जब हम खुद में सकारात्मक परिवर्तन लाते हैं तभी हमें आस पास अच्छा देखने को मिलता है नमस्कार बोलते तारे आप देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ सोनाली ठाकुर ऐसा माना जाता है कि जीवन के लिए सबसे खुशनमा दिन वे दिन होता है जब व्यक्ति प्रेम में होता है या एक ऐसा एसास होता है जिससे परिशान व्यक्ति का मन भी शांत हो जाता है लव पार्टनर्स के लिए विशेश दिन, माने जाने वाला दिन, वैलेंटाइन डे यानि की 14 फरवरी का दिन लव पार्टनर्स एक दूसरे से अपने प्यार का इजहार करते हैं किसी के लिए ये दिन अच्छा होता है तो वही कुछ के दिल भी इस दिन तूट जाते हैं आएए जानते हैं कि इस दिन आपको क्या करना चाहिए जिससे आपको अपना प्यार मिल जाए या आप जिससे शादी करना चाहते हैं उससे घर वाले इस शादी के लिए मान जाए मांगलिक दोश होने पर श्वादी में बाधा आती है मांगलिक दोश के कारण आने वाली बाधा को दूर करने के लिए मंगलवार के दिन वरत रखकर हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए हनुमान जी को गेहु के आटे और घुड से बने लड़ू का भोग लगाए हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाए और रामाईन के बालकांड का पाठ करे माना जाता है कि घर में जब किसी की शादी हो रही हो तब दूरे का सहरा लेकर सिर्फ पर रखने वाले कुवारे लड़के की शादी जल्दी हो जाती है कन्या को दुलहन से सिर्फ टकडाना चाहिए जिस कन्या की शादी में बार बार बाधाया आ रही हो उसे रात में तामबे के पातर में जल भर कर विश्नु भगवान की मूर्ती या तस्वीर के सामने रखना चाहिए सुभा ब्रह्म मूरत में उसे पातर को लेकर खुले आसमान में चले जाए और इस पातर में रखे जल से मांग भरे और वापस पातर को भगवान के सामने रख दे इस बीच कोई टोके तो कुछ ना बोले एक महिना तक ऐसा करने से विवा में योग मजबूत हों जाते हैं और अब चले राशिफल के तरफ रुख करते हैं और शुरुआत मेश राशी से करते हैं कहीं से आकस्मिक धन लाव मिलने के संकेत है पैसा कहीं निवेश किया हुआ है तो उसमें भी लाव मिलेगा किसी को कुछ गलत कहने से बज़ें और चले मेश राशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर आठ है लखी कलर पूरा है और अब बात करते हैं व्रिश राशी की दिन में सुस्ती छाई रहेगी लेकिन शाम के समय कुछ ऐसा घटित होगा जो आपको रोमान चित कर देगा वैपार को लाव मिलेगा चले व्रिश राशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर तीन है लखी कलर ग्रे है और अब जानते हैं व्रिश के बाद मिथुन राशी वाले जातकों के लिए 14 फरवरी का दिन क्यासा रहने वाला है किसी मित्र के साथ कुछ मद्भेच चल रहे हैं तो 14 फरवरी के दिन सभी गलत फ्यामिया दूर हो जाएगी क्रीशी के छेत्र में उन्नती मिलेगी मित्रुन राशी वाले जातकों का लखी नंबर साथ है लखी कलर आपका महरून है और अब बात करते हैं कर्क राशी की परिवार में किसी बात को लेकर मन्थन होगा और माहौल धार्मिक रहेगा शाम के समय घरवालों के साथ मंदिर जाने का कारिक्रम भी बना सकते है चले कर्क राशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नमबर 4 है, लखी कलर आपका आसमानी है और अब बात करते हैं कर के बाद सिंग राश्वी की कर के बात करते हैं सिंग राश्वी की 14 फरवरी के दिन मंगल थोड़ा भारी है इसलिए एक बार हनुमान मंदिर जाकर आए या घव पर ही तीन बार हनुमान चलिसा का पाठ करे संकत टर जाएगा चले सिंग राशी वाले जातकों का लखी नंबर कलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर दो है लखी कलर संत्री है और अब बात करते हैं कन्या राशी की जौब करते हैं तो 14 फरवरी के देन आफिस की राजनीती से दूर रहें अनिता सब इल्जाम आपके उपर ही आ सकता है चातरों को सफलता मिलेगी चले कन्या राशी वाले जातकों का लखी नंबर अ कलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर 6 है लखी कलर हरा है और अब बात करते हैं तोला राशी की पैसा कहीं निवेश किया हुआ है तो नजर बनाए रखे शेयर मार्केट में पैसा लगाने के लिए आज का दिन शुभ है प्रेम संबद मजबूत बनेंगे तोला राशी वाले जातकों का लखी नंबर 9 है लखी कलर आपका श्वेथ है और बात करेंगे अब तोला के बाद वृष्चक राशी की अपनी मा के स्वास्त का विशेश ध्यान रखे उनकी तब्यद बिगड सकती है इसलिए उन्हें बाहर जाने देने से बचे घर का माहौल धार्विक रहेगा और वृष्चक राशी वाले जातकों का लखी नंबर 7 है और लखी कलर आपका सलेटी है और अब बात करते हैं धनू राशी की किसी दोस्त के साथ कही बाहर जाना हो सकता है खर्चे बढ़ जाएंगे जिसकारण आपका अपने पिता से मनमोटाब भी हो सकता है धनू राशी वाले जातकों का लखी नंबर 2 है लखी कलर आपका केसरी है और अब बात करेंगे मकर राशी की पेट दर्द की शिकायत रहेगी इसलिए बाहर का खाना खाने से बचे और घर का बना पॉस्टिक आहार ही गढ़न करे कॉलेज के प्रोजेक्ट में सीनियर का सहयोग मिलेगा मकर राशी वाले जातकों का लखी नंबर कलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर 3 है लखी कलर आपका नीला है और मकर के बाद बात करेंगे कुमराशी की घर में पतनी के साथ रिष्टों में मजबूती आएगी और उसके साथ कहीं बाहर जाने का कारिक्रम भी बन सकता है सुभा के समय हनुमान चलिसा का पाठ अवश्य करे कुमराशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर 5 है लखी कलर आपका पीला है और अब बात करेंगे अंतिमराशी मीन की किसी के साथ प्रेम संबन में है तो 14 फरवरी का दिन आप दोनों के लिए शुब है उसके लिए कुछ स्पेशल करने का प्रियास करेंगे जिससे रिष्टों में मजबूती आएगी मीन राशी वाले जातकों का लखी नंबर अकलर जान लेते हैं आपका लखी नंबर एक है लखी कलर आपका गुलाबी है बोलते तारे में फिलहाल इतना ही नमस्कार